इसको चेतना प्रियोग कहा जाता है। चेतना प्रियोग का जाता है। चेतना प्रियोग का मतलर है पूरे सरीर को चेतन्य करने की क्रिया है। जिससे की हम उस सरीर चेतन्य होगा तो हम कुंगली जागन कर सकेंगे। सरीर चेतन्य होगा तो हम चीवन में रोग रही तो हो सकें नित्जेए एक माला मंतर जाप किया जाना चाहिए यह मंतरा चुन परियोग यहमें क्रियादने के तो फ्रियो परियो परियो संझाया मंतरा आप मंतरत में परियोग चेया म Hybrid से भी क्रिया यह गोस्ती है चेटना मंत्र में आपको लिखवा देता हूँ आप मुर्खली जी मंत्र है यदि आप पूरा नहीं लख सके हैं तो बाद में निर्मूर जी से मिलके पूरा करवा लेगा पर एल पास ध्यान देंगे तो पूरस महीं देगा मंत्र है ओम रीम ममा दान देह रोम प्रति रोम जैतन्या जाग्रय रीम ओम नमा ओम रीम ममा दान देह रोम प्रति रोम जैतन्या जाग्रय रीम ओम नमा ओम रीम ममा दान देह रोम प्रति रोम जैतन्या जाग्रय रीम ओम नमा इसका निरंग पर यदि आप रोज एक माना मंत्र जाप रते हैं तो पूरा सरीर आपका चैतन्या होता ही है इसकी पैचान कैसे होगी यदि आप 5-7 दिन क्रियोग करेंगे तो अगर आपकी स्मण सक्ती गमजोर है यदि आपको याद नहीं रती तो आपने इस मुर्शती अपना आपने चीविता क्यों रग्रस रोगी एक दम से आपको नई चेतना नए विचार नए आवनाए नए कल्पनाए जीवन का एक फोस जीवन का एक मंग आपको प्राक्रूस केगी इसको जेतना प्रियोग कहा जाता है